इसराइल हमास के बीच छोड़े युद्ध में हिजबुल्ला लगातार इसराइल पर दबाव बना रहा है अपने खतरनाक ड्रोन और मिसालों से इसराइली एरस्पेज में खुसकर हमले भी कर रहा है हिजबुल्ला लड़ा के लगातार इस्राइली सेना और उसकी ठीकानों पर रॉकेट से बरसा रहे है लेबनान का हिजबुल्ला भी इस्राइली सेना के लिए बड़ी मुसीबत बना हुआ है हिजबुला लगातार इस्राइल के उत्रे हिस्से पर हमला कर उसे दहला रहा है हिजबुला के ताबड तोड रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन हमलों से इस्राइल में तनाव चरम सीमा पर है और अपने अभियान को जारी रखते हुए हिजबुला ने एक बार फिर इसरायल को दहलाया है हिजबुला ने उत्तरी कबजे वाले फिलिस्थीन में स्थेत विबिन इसरायली सेन ठिकानों और सेना के ठिकानों को निशाना बनाया है ऐसा करके हिजबुल्ला ने अब खुलेाम जंग का एलान कर दिया है हिजबुल्ला ने बताया कि इस ओप्रेशन में उसके एक लड़ाके की अलकुद्स के रास्ते पर लगी चोटों के कारण मृत्य हो गए शहीद की पहचान इबराहिम हसन फदेल के रूप में हुई है जो 2003 में दक्षिन लिबनान के टॉलाइन शहर में पैदा हुआ था हिजबुल्ला ने घोशना की कि उसने दोपहर 12 बजे से लेकर 12 बजे के बीच दो बार अल राहिप सैनिस्थल पर जासूसी और निगरानी उपकरणों को सफलता पूरवक निशाना बनाया और पहला हमला तोप के गोले दाक कर किया उसके बाद ड्रोन से दूसरा हमला किया गया हिजबुल्ला के हमले यही नहीं रुके ठीक दो घंटे बाद यानि की दो बजे समोह ने हदाब यारोन साइट के पास एक इसरैली सेने तैनाती को तोप से निशाना बनाया बाद में शाम चार बज कर चालिस बजे कबजे वाले लिबनानी शेबा फार्म में जिबदीन साइट पर प्रतिरोध द्वारा रॉकेट लॉंच किये गए इसके बाद शाम चार बज कर पैतालिस बजे कफार चौबा पहाडियों में रामथा साइट पर एक और रॉकेट हमला किया गया इसके बाद ठीक 5-15 बजे भी हमले जारी रहे जब हिजबुल्ला के लड़ाकों ने उप्युक्त हथियारों के साथ बायद बिलडाल साइट पर एक इसराइली तैनाती को निशाना बनाया 25 बजे तो खाने के गोले हनीता बेस के आसपास एक इसराइली सभा पर गिरे रुएसत अल-ालम साइट से शेबा फार्म और कफार चौबा पहाड़ियों के बाहरे इलाकों और बागों में मशीन गन का उप्योग करके किये गए इसराइली हमलों के जवाब में लेबनान में इसलामिक प्रतिरोध ने कहा कि उसने मशीन गन से निशाना बनाया फिर साथ दस बजे समू ने राहिप साइट के पास एक सैयुक्त सैन और खूफिया बल पर रॉकेट से हमला किया जिससे सीधा हमला किया गया हेजबुला के भीशण हमलों से इसराइल में तनाव है इसी को देखते हुए इसराइली रक्षा बलो के प्रवक्ता रियर एड्मिरल डैनियल हेगरी ने कहा कि इसराइल एक महत्वपूर्ण सप्ता के लिए तैयार है हेगरी ने जनता से सतर्क रहने के अपील की है क्योंकि ऐसी आशंका है कि हिजबुला एक बार फिर से बड़ा हमला कर सकता है उन्होंने कहा कि से ना किसी भी संकेत के बारे में तुरंत अबडेट करेगी A short while ago, the IDF identified Hezbollah terrorist organization preparing to fire missiles rockets towards Israeli territory In a self-defense act to remove these threats, the IDF is striking terror targets in Lebanon From which Hezbollah was planning to launch their attacks on Israeli civilians this follows more than 6 700 rockets missiles and explosive UAVs fired by Hezbollah at Israeli families homes and communities since October 8th Hezbollah will soon fire rockets and possibly missiles and UAVs towards Israeli territory we will shortly update the Homefront Command defensive guidelines for those in Israel from right next to the homes of Lebanese civilians in the south of Lebanon we can see that Hezbollah is preparing to launch an extensive attack on Israel while endangering the Lebanese civilians we warn the civilians located in the areas where Hezbollah is operating to move out of harm's way immediately for their own safety Hezbollah's ongoing aggression risks dragging the people of Lebanon the people of Israel and the whole region into a wider escalation Israel will not tolerate Hezbollah's attacks on our civilians we are operating in self-defense from Hezbollah and any other enemy that joins in their attacks against us and we are ready to do everything everything we need to defend the people of Israel This is a moment of time when the President of the Chief of Staff of America, Vayu Sena Charles Q. Brown started an aggressive battle in Middle East Israel के आयन डोम को भी चक्मा देने में कई मायने पर खरे उत्रे हैं ऐसे में किसी बड़ी जंकी शुरुवात से इसरायल के लिए बड़ी मुश्किले खड़ी हो सकती हैं अर्ञाणी वा क्या छु़फा हैं ऑर्सपत सकता हैं शु़फा यह इसक बख़ी ऑु़फा हैं अर्ण उनित्रे हैं Camio